हालो गुड मॉर्णिंग स्टुएंट्स कैसे हैं आप लोग बढ़िया ओके बढ़िया आप मैं भी है ना पिछले लेक्चर में हम लोग लाइफ प्रोसेस चैप्टर पढ़ रहे थे तो सबसे पहले तो चैप्टर का नाम डालने था कि आप लोग बढ़के नहीं लाइफ प्रोसेस है ना लाइफ प्रोसेस लेंवी चैप्टर है थोड़ा है आपको भी पता है बहुत लंबा है और मैं डिटेल में पढ़ा रहा हूं ऐसे सिर्फ उपर-उपर मतलब इंदा सेंस के वल हैडिंग डलवा के और उसका डेफिलिशन लिखवा देना वैसे तो नह लेंटर्शेस में हम लोगों ने पिछले टन पर कर अधी किया था और उसमें उस्वागेस तक हमने पराब था हूंन इंटेस्टाइन पर दे अलिमेंटरि कैनल इसमें उस्वागेस ने अब आप इस्टउमक के बारे में पढ़ेंग आज ठीक है तो इस्टोमक बढ़ा अगर बुलते हैं कि यह स्टमक है इसके अंदर स्टमक है अलग तरीके तरीके की बाते होती है ना लेकिन एक्चल में इसका लोकेशन क्या है इसका लोकेशन है लोकेशन है लेफ्ट साइड ओफ अब्डॉमिनल कैविटी अब्डॉमिनल लेफ्ट साइड ओफ अब्डॉमिनल या इन लिख दो लेफ्ट साइड इन अब्डॉमिनल कैविटी है ना अब अब्डॉमिन कैविटी यह अब्डॉमिन होती है थोरे सी क्रीजन होता है यह जहां तक अपनको रिफ्स समझ में आती हूँ, वहां तक थोरेसिक है, और इसके नीचे ये abdomen है, और फिर पहले दिक रीजन आता है, तो जो ये abdomen है, इसमें left side, मतलब स्टमक इस तरफ होता है, ना कि पूरे में, है ना, स्टमक पूरे में नहीं है, सिर्फ left side, इस तरफ है, ठीक है, तो left side abdominal cavity के है, है ना, ओके, इसके बाद इसका shape कैसा होता है, मेटा, shape, shape आपको पते है, ये j saved हलका सा, j saved होता है, कैसा होता है, j saved होता है, है ना, इसके बाद most distensible, distensible, and wide part of, wide part of elementary, elementary canal, elementary canal, मतलब कि elementary canal का, ये सबसे चोड़ा पार्ट होता है, आपको भी पता है, कि भाई, elementary canal जो है, वो mouth से start होती है, और खतम कहां से होती होती है, जाके, anus पे, mouth से start होती है, कहीं पहें ऐसा तो नहीं है, कि भाई, उसो फेगस के बाद एक joint लगा हुआ है, एक joint लगा हुआ है, उसके बाद इस ट्रमक में गोटा सा लगा दिया गया है, फिर उसके बाद joint लगा के पतला पाइप कर दिया गया है, वैसा नहीं है न, एक साथ है, तो क्या होगा, ये सबसे ज़्यादा distanciable, मतलब distanciable part है और wide part है, किसका elementary canal का, अब इस ट्रमक के location हो गई, safe हो गई, ठीक है, इसमें part कितने होते हैं, part तो आपको पता ही है, parts, किसके parts, इस ट्रमक के 4 parts होते है, 4 parts है न, 4 parts, 4 parts होते है, diagram आप देख सकते हैं, पहले ही, सबसे पहले आपको diagram मना आगया था, जिसमें आपका एक तो body है, first number body, दूसरा है fundus, fundus, तीसरा है cardiac, और चौथा है pallorique, ये 4 parts आपको इस ट्रमक में दिख रहे होंगे, ठीक है, confirm, सबसे पहला जो food होता है, वो कौन से part में enter होता है, cardiac part में, first food enter, enter in cardiac part, ठीक है, मतलब कि जैसे उस ट्रमक से food इस ट्रमक में आएगा, वैसे ही सबसे पहले कहा जाएगा, cardiac stomach में, confirm, अब stomach का का काम क्या क्या है, क्या कर सकता है stomach, तो stomach के function देख लेते हैं, function यहाँ पर लिख देते हैं थोड़ा सा, यह थोड़ा सा अलग है, यहाँ अब यहाँ से थोड़ा सा ऐसे, अब यहाँ पर function लिख देते हैं, function, function क्या क्या कर सकता है, एक तो digestion of food, digestion of food, food का digestion भी कर सकता है, है न, दूसरा कामा, और क्या कर सकता है, killing of germs, इस ट्रमक में killing of germs होता है, jumps, kill होते हैं, है न, इसके बाद और क्या है, stories of food, stories of food, है न, लेकिन यह कैसा, temporary, temporary, मतलब यह हमेशा के लिए confirm, भाई यह हमेशा के लिए थोड़ी store करके रखेगा, अगर हमेशा के लिए store कर ले तो आप तो सबसे अच्छे हो जाओगे, है न, है कि बूक नहीं लगी, एक बार खा लिया, तो store है, सालों साल, वैसा न, temporary store करता है food को, है न, और क्या करता है बिटा, और क्या करता है, churning of food, churning of food, मतलब उसमें बहुत सारे enzymes और SCL मिला देता है, जिसकी वज़े से food जो होता है, वो हलका सा soft, है न, नरम हो जाता है, और उसको digestion में आसानी होती है, फिर और क्या करता है, help in digestion of fat, help in, एक तो digestion लिखी दिया है यहाँ पर, digestion of food, तो यहाँ पर लिखा हुआ है अल्रेडी, तो इतने सारे function है, confirm, अब actual में, इतने सारे function कैसे कर लेता है? डाइजेसन कैसे करता, सबसे पचार्दे तो डाइजेसन की बात करते हैं, तो देखते हैं ज़र, डाइजेसन कैसे करता हुआ, इसके अंदर जो है, क्या होते हैं, कुछ digestive gland होती, जिन्हें हम gastric gland बोलते हैं, क्या बोलते हैं, gastric gland, ये बटा इस ट्रमाग के अंदर होती हैं, वाल पे, इस ट्रमाग की वाल पे, जैसे अब दिखाते हैं आपको, थोड़ा सा डाइग्राम, के थूँ, कुछ इस तरीके के डाइग्राम है, इसकी वाल पे माल लेते हैं, यहाँ पे, ये वाल होगी, और इस वाल पे कुछ cells होती हैं, तो ये glands हमाल लेते हैं, ठीक हैं, these are the glands, ये glands हैं, ये gastric gland है, गेस्टिक gland क्या सिक्रीट करती हैं, अब ये क्या-क्या सिक्रीट कर सकती हैं, वैसे तो इसे डिटेल में पढ़ने के लिए, इसमें कई टाइप की cells होती हैं, उनको आपको नहीं पढ़ना है, और दुनिया वर की cells, लेकिन आपको नहीं पढ़ना है, तो ये gastric gland क्या सिक्री और दूसरा पियपसीन and कामा पैपसीन और कामा गैस्ट्रिक लाइपेज and गैस्ट्रिक गैस्ट्रिक लाइपेज है नहीं विटा रेनेन और पेपसीन जो ये दोनो यह दोनों जो हैं वो protein digest करते हैं, यह क्या करते हैं? protein digestion करते हैं, protein digestion आप लोग थोड़ा आगे लिख लेंगे है नः, यह जो protein right in our prepsin है यह दोनों protein digesting enzyme हैं, और जबकि gastric lipase, तो इसका ज्यादा काम नहीं है क्योंकि digestion fat का, lipase मतलब lipid, lipid मतलब आप जानते हो fat और fat का digestion तब तक नहीं हो सकता है, जब तक उस पे, यानि कि food पे, उस fat के food पे, जो भी आप oil खा रहे हैं या कुछ भी खा रहे हैं, तो उस food पे क्या नहीं आए, bile juice, bile juice कौन secret करता है, liver, तो अभी तक इसमें bile juice नहीं मिलाया कि, इस टमक में जो भी food आया है, इस food में ये secretions तो हो रहे हैं, लेकिन ये bile juice इसमें नहीं आया अभी, तो जब तक bile juice, fat पे action नहीं करेगा, तब तक lipase जो है, वो उसको digest नहीं कर सकता है, तो ये lipid digesting enzyme है, लेकिन इसका काम नहीं है, आप चाहो तो वहाँ पे लिख लेना, lipid digesting enzyme, इसके बाद SCL भी secret होता है, यहाँ पे, SCL secret होता है, जिसका pH जो होता है, pH कितना हो जाएगा, दो से तीन pH, आप समझ रहा है, SCL, hydrochloric acid भी secret होता है, यहाँ इस ट्रमक में, फिर इसके बाद और क्या secret होता है, mucus, पहले number पे enzyme, दूसरा SCL, तीसरा mucus, mucus का है के लिए, बहिए, SCL इतना hard, इतना highly acidic है, तो इसको neutralize करने के लिए mucus चाहिए है, तो mucus भी secret होता है, ओके, तो यहाँ पे क्या-क्या हमको मिला, यहाँ पे हमको मिला, यहाँ पे हमारे पास food है, बहुत सारा, तो हमें food मिला, यहाँ पे food है, plus, SCL है इसमें, मिल गया, SCL निकल रहा है तो, SCL भी मिलेगा, confirm, फिर क्या मिलेगा, plus, pepsin oblique renin, इन दोनों में कोई भी, है न, pepsin oblique renin, इसके बाद फिर, food, plus, SCL, plus, pepsin oblique renin, plus, gastric lipase, इसका काम नहीं है, लेकिन यह फिर भी उसमें जाएगा, बहुत, बहुत, बहुत कम quantity में, lipase, और, plus, mucus, है न, इतनी सारी चीज़े, यहाँ पर present है, कहाँ पर मिलेगा, इस, इस ट्रमक में, यह सारी चीज़े, और, जब यह food, इतनी सारी चीज़ें के साथ, मिक्स रहता है, तो, this type of food, is also known as, this food, food called, क्या बोलते हैं, इसे called, काइम बोलते हैं, क्या बोलते हैं, मिलेगा काइम, C-H-Y-M-E, इस acidic food को, क्योंकि इसमें, S-C-L, मिल गया है, इस acidic food को, हम लोग क्या बोलते हैं, काइम बोलते हैं, कन्फर्म बढ़ा, तो, अभी स्टमक में, और भी पढ़ना है, नोट करें, अब बढ़ा ही, स्टमक में, जो भी enzymes निकल रहे हैं, या जो भी निकल रह स्टमक क्या होगा, तो, gastric use क्या हो सकता है, सबसे पहले तो, आपका S-C-L, प्लस, पेपसीन या रहनिन, जो भी है, है न, रहनिन बिटा इसलिए, क्योंकि ये 6 मन तक, बेबी जब पैदा होता है, उसके 6 महिने तक, ये रहनिन निकलता है, ये केवल मिल के टूपर खाना खाना स्टाट करता है, वैसी पेपसीन रिलीज होता है, पेपसीन के pH में थोड़ा सा, मतलब ज्यादा pH में रहता है, एक्टिवेट होता है, और रहनिन थोड़ा कम pH में, कम इनसेंस मतलब, highly acidic में कौन होगा, पेपसीन, क्योंकि तब थोड़ा बच्चा बढ़ा हो ज मुकस सबसे ज्यादा निकलता है, प्लस लाइपेज, कौन सा इस्ट्रमक से निकल रहा है, इसलिए, गैस्ट्रिक लाइपेज, तो ये गैस्ट्रिक जूस का कंपोजीसन है, अब ये क्या करता है, S.C.L. किल जर्म्स, है न, क्योंकि भाई, आपके फूड में जो भी जर्म् क्योंकि आप कई सारे फूड्स खा लिए, उसमें कुछ उल्टा सीधा हुआ, तो S.C.L. क्या करेगा, है इसको मार देगा, किल जर्म्स, अब साथ ही साथ, अगर, आप जानते हो कि S.C.L. का pH कितना होता है, 2-3 pH होता है, 2-3 pH, तो इतना ज्यादा acidic है, तो हमारे स्टमक की वाल खराब क्यों नहीं होती है, ऐसे गलती क्यों नहीं है, ऐसे खाना बाहर क्यों नहीं आता है, उसका रीजन, देखो म्यूकस यहाँ पर बड़ा इंपॉर्टन रोल करता है, म्यूकस क्या करता है, म्यूकस प्रिवेंट, मतलब बचाता है, क्या करता है, म्यूकस प्रिव from corroding, corroding by, corrosion होता है ना, corrosion, वैसे corroding by SCL, है न, SCL से जो wall खराब होने वाली होती है, उससे ये mucus जो है, वो prevent कर देता है, किस से prevent करता है, corroding by SCL, है न, उससे बचा लेता है, क्योंकि SCL बहुत थोड़े माउट में निकला, वैसी उसके just पीछे, कौन निकलाता है, mucus, तो क्या होता है, जैसे ये wall है, इसमें SCL निकला, अब SCL निकलेगा, तो क्या होगा, वो food में mix होगा, उसके बाद, इसकी पूरी wall पे, अगर वो food attach हो जाए, और mucus ना निकले, तो क्या होगा, पूरी wall की wall degenerate हो जाएगी, है न, आप भी समझ रहो, तो बहुत सारा mucus secret हो जाता है, जिससे क्या होता है, कि उसके acidity थोड़ी सी कम हो जाती है, अब अगर by chance, mucus ना release हो, जैसे dysfunctioning of mucus gland, dysfunctioning of, dysfunctioning of mucus gland, mucus gland, mucus gland में dysfunctioning होगा है, या फिर low mucus secretion, low mucus, low मतलब इससे क्या low मतलिक हो, insufficient, insufficient, mucus secretion, mucus secretion, secretion, dysfunction of mucus gland, or insufficient mucus secretion, cause, क्या cause कर सकता है, बैटा, अगर कम mucus secret हो, तो क्या cause करेगा, cause, gastric ulcer, यानि कि stomach ulcer, stomach, cause, stomach wound, wound मतलब घाव, है न, stomach के अंदर घाव पहिदा कर सकता है, जिसे हम लोग बोलते, gastric ulcer, क्या बोलते, gastric ulcer, समझेगी नहीं, gastric ulcer, confirm, ओके, फिर gastric ulcer cause कर सकता है, या फिर acidity cause कर सकता है, है न, और भी बहुत सारी चीज़े, etc, ठीक है, इस तरीके से, S.C.L. के आप बेटा और काम है, जैसे kill germs और enzymes को activate करता है, activate enzymes, enzymes को activate करता है, क्यों, क्योंकि बेटा जो यह रेनिन और pepsin दिख रहे है, यह inactive form में नहीं कलते हैं, और इनको active करने का काम कौन करता है, S.C.L. अब एक यह और यहाँ पर हम लिख देते हैं कि protein, जो pepsin है, जैसे रेनिन है यहाँ, रेनिन क्या करता है, रेनिन जो है, milk protein को digest करेगा, milk protein को, milk protein को, किस में convert कर देगा, calcium, paracacinate, calcium, है न, sorry, यहाँ पर milk protein नहीं, एक सिकंट, आप milk protein, milk को यहाँ रखो, और ऊपर रखो रेनिन, है रहा, calcium, paracacinate में convert कर देगा, paracacinate, और यह जो paracacinate होता है, वो curd-like होता है, कैसा बटा, curd, इसलिए बच्चे, जब छोटे बच्चे होते हो, उनका पेट हलका सा, मिल्क पीने के बाद दब जाता है, तो curd बहार निकलता है, देखा होगा अकसर आप लोगों ने, यह तो रेनिन का हो गया, दूसरा जो, आप महरा एंजाइम है, दूसरा कौन सा एंजाइम है, यह है दूसरी प्रोटीन, कोई प्रोटीन है, उनको क्या करेगा, पेपसिन, यहाँ पे, जैसे आपने डाल खाई, तो उसको कौन डाजिस्ट करेगा, पेपसिन, और पेपसिन किस में कनवर्ट कर देगा उसको, प्रोटीोजज, प्रोटी, प्रोटीोजज, plus peptone में convert करता है peptone है ना हमने आपको बताया था कि protein जो होती हो किस से बनी होती है amino acid से और amino acid काई सारे जब join होते है तो polypeptide बनता है polypeptide के अब peptone और proteuses तो proteuses और peptone को तोड़ देगी और उसके बाद आगे चलके ये breakdown हो जाएंगे amino acid में है ना और amino acid simplest form है तो absorb कर लिए जाएगा आपको भी पता है हमारी intestine जो होती है sorry जो हमारी intestine होती है वो simplest food को क्या करती है absorb करती है इसलिए हम लोग जो भी complex food material लगाते चाहेगा carbohydrate हो, fat हो यानि कि starch हो fat हो या फिर protein उसे digest करके protein किस में convert हो जाती है amino acid में और जो starch हो carbohydrate यानि कि monosaccharide में convert हो जाता है और fat जो होता है, fatty acid उसे absorb कर लिया जाता है, confirm stomach की एक और खास बात है बिड़ा कि ये कुछ चीजों को absorb करता है इस्टमक में absorption नहीं होता है एक तो absorption में partial digestion होता है, क्या होता है partial digestion होता है क्या होता है, partial digestion complete digestion नहीं होता है देखो, अभी क्या protein जो है, वो amino acid नहीं होता है नहीं होता है तो कोई भी चीज complete digest नहीं हो रही complete हो जाएगी तो आगे जो लीवर का काम है जो अपना pancreas का काम है वहाँ से जो enzyme सिकलते वो क्या करेंगे कुछ नहीं कदूआ कुछ नहीं करेंगे तो इसलिए कदूआ मतलब कदूआ कुछ नहीं करेंगा वो कदूआ एक word है कदूआ कुछ नहीं करेंगे in the sense मतलब वो उनका काम ही नहीं रह जाएगा इसलिए आप partial digestion होता है अब यहां पे कुछ absorption भी होता है, क्या जड़र देखते हैं, इस ट्रमक एब्सॉफ्व एब्सॉफ्व फॉफ्व सम ड्रक्स, ड्रक्स कामा, ऑलकोहल, है न, तो इस ट्रमक पे कुछ ड्रक्स और ऑलकोहल एब्सॉब होती है, जैसे होई वेक ते दारू पीता है तो क्या होता है कि उसको तुरंट मतलब उसके ब्रेन से connectivity उसकी body की क्या होती है सही से नहीं हो पाती है properly नहीं होती है उसके हाथ पैर कहीं और जाते है और चलता कहीं और है तो क्या होता है तुरंट उसने drink की then after वो absorb हुआ होने के बाद body में function अपना start कर दिया उसने जिसको brain को body से disconnect करना है तो इस तरीके से उसने काम कर दिया कुछ drugs जैसे आप देखते है डिस्प्रिन दर्दकान तुरंट देखे होंगे तो डिस्प्रिन मतलब एस्प्रिन नाम के जो drugs होता है उसको अगर हम लोग intake करते हैं तो वो भी इस टमक में जाके absorb क्योंकि digestion में पहुट time लगता है और time लगेगा जितना ज्यादा time लगेगा उसको relief देने में time लगेगा इसी इसी लिए कुछ drugs absorb हो जाते हैं और तुरंट action करते हैं not down करें ये भी ओके तो अब इस टमक के बाद food enter कहां होगा जो food होता है इस टमक से जस्ट निकलेगा और कहां enter होगा small intestine तो हम लोग अब पढ़ेंगे small intestine क्या पढ़ेंगे पिटा small intestine intestine की अगर हम बात करें तो small intestine को तीन पार्ट में डिवाइड किया गया पहले तो सबसे पहले अब आप नहीं समझ लेते हैं कि तीन पार्ट में डिवाइड किया गया कॉन-कॉन से स्टीन पार्ट है आप चार्ट में पढ़ चुके हैं वैसे यहाँ पे लिखेंगे इसको 1.5 cm width होता है मतलब यह जो width है है चोड़ाई जो होती है इसकी वह 1.5 cm ही होती है मतलब इतनी चोड़ी होती है ठीक है इसी लिए इसको हमें small बोलते है और जो large intestine होती है उसकी लंबाई तो कम होती है यह length है यह क्या है यह length है और यह width है इसकी लंबाई तो ज़्यादा होती है इसकी लंबाई तो जादा होती है सबसे पहला इसका part आता है duodenum क्या आता है duodenum अब duodenum का structure अगर आप देखे तो कुछ इस तरीके का structure आपको दिखेगा जैसे इस ट्रमक से ऐसे आएंगे तो यहाँ पे इस तरीके से ऐसे और इस जगे आपको दो चीजे दिखेगी एक duct आएगी इस तरीके से और एक ऊपर से duct आएगी यह और यह इस तरीके से एक leaf जैसे structure दिखेगा चीक है? Confirm बड़ा यह उपर इसके क्या होगा था? स्टमक था यह दिस वाज स्टमक है यह है डूडूनब यह जो पार्ट दिख रहा है आपको डूडूनब सबसे बज़े जिए इसका shape कैसा होता है? सेप, सी सेप, सी जैसा दिखता है, है ना? क्या क्या receive करता है? receive, receive कौन कौन से duct, pancreatic duct, pancreatic duct, और क्या receive करता है? बाइल डक्ट, है ना? क्या receive करता है? बाइल डक्ट, एक तो pancreatic duct receive कर रहा है, एक बाइल डक्ट, दोगों यह बाइल डक्ट है, बाइल मतलब होता है, लीवर से जो आ रहे है, यह है बाइल डक्ट, बाइल डक्ट, है ना? और यह जो है, वो pancreatic duct है, pancreatic duct, दोनों duct है, यह pan क्रियाज है ठीक है तो दोनों डेक्टर सीफ कर रहा है कौन दियूडिनम ठीक है प्लस यहां पे कुछ intestinal glands होती है intestinal glands present होती है intestinal glands जो होती है वो क्या secret करती है secret enzymes बहुत सारे enzymes secret करती है कौन-कौन से हम आगे पढ़ेंगे है ना तो deuterinum C-saved हो गया अब इसके बाद food जैसे ही स्टमक से receive food from स्टमक भी लिख सकते हो यहाँ पर receive यहाँ पर लिख दो यही पर लिख दो food from स्टमक food from स्टमक इसमें स्टमक से food भी आता है अब यहाँ पर food आया तो यहाँ पर mix क्या होता है food के साथ food mix with क्या होता है food mix with इसके किसके साथ mix होगा पीछे ज़स्ट होता है ठीक है लीवर जब पढ़ाएंगे तो आपको आपको आपर डियागराम बना भी दिखाएंगे food mixed with bile juice जो लीवर से स्क्रीड हो रहा है and pancreatic juice and pancreatic juice pancreatic juice और ये कहां से स्क्रीड हो रहा है pancreas से pancreas से है ना किसे pancreas तो दोलो डट्ट ये pancreatic duct है ये bile duct है दोलो एक साथ open होती ही जाके इसलिए हम लोग इसको hepeto pancreatic duct भी बोलते है क्या बोलते है इसको इसको बोलते है हम लोग hepeto pancreatic duct है ना अब ऐसा क्यों बोलते है क्योंकि देखो pancreatic duct ये है bile duct ये है जो liver से आ रही लीवर मतलब क्या होता है hepeto hyper मतलब liver hyper भी बोलते है लीवर को बड़ी क्लासों में आप पढ़ो गई ये सब hyper मतलब liver तो liver से जो duct आई हो hepatic duct और pancreas से जो duct आई हो pancreatic duct दोनों जंबिल गई तो क्या बन गया hepeto pancreatic duct confirm okay दूसरा जो structure है दूसरा जो structure वो क्या है जजुनम जजुनम ठीक है डियोटिनम जजुनम ठीक है अब जजुनम में क्या होता है absorption of food होता है absorption of food यहां पर absorption of food क्यों होता है क्योंकि यहां brush border epithelium होता है कैसा होता है brush बॉर्डर्ड बॉर्डर्ड इपिथीलियम देखो बटा brush border epithelium मतलब यहां पर कुछ इस तरीके की epithelium होती है यहां पर कुछ इस तरीके की epithelium है यह देखो brush जैसा brush देखते हूं वैसी epithelium होती है यहां पर तो आप क्या समझ रहे हो जैसे आप अगर बात करो यह जो line खिच रही है यानि कि सीधी line यह ज्यादा distance की है कि यह जो टेड़ी टेड़ी है से उपर नीचे उपर नीचे जा रही है वो ज्यादा लंबी है बिल यहां से यहां तक अब अगर आपके पास ऐसे brush border हो तो आप यहां से ऐसे जाओगे फिर ऐसे जाओगे फिर ऐसे जाओगे तो रास्ता के वली तो नहीं है लेकिन इसे cover करने किता टाइम लगा बहुत ज्यादा ऐसी food जो होता है food जो होता है इसी के थुरू cover मतलब इसी के थुरू जाता है ऐसे तो इन वाइक्रोविलाई में ज्यादा देर तक food रहता है जिसकी वज़य से food absorption easily होता है और अच्छे से होता है ठीक है न तो इनका काम brush border repeating लिया है जिसे हम माइक्रोविलाई बोलते है क्या बोलते है माइक् इनका में काम होता है माइक्रोविलाई का absorption of food लिख दिया है मैंने ओपर ही लिख दिया है absorption of food जजुनम का यही काम है लास्ट आता है इलियम क्या आता है इलियम तो इलियम receive food receive food कहां से receive करता है जजुनम से जजुनम से food receive करता है और send send किदर करता है सीकम में किदर करता है सीकम सीकम large intestine का part है वहाँ पर send करेगा इस इलियम के एक खास बात है कि इस इलियम में बहुत सारे lymph nodes होते है lymph nodes जैसे कि आप tonsils देखते हो tonsils यह जो tonsils होते हैं उनमें वह lymph nodes हैं है ना armpit पर lymph nodes होते हैं जब भी हमारी body में infection होता है तो यह lymph nodes जो होते हैं यह क्या करते हैं जंक्स को kill करने में help करते हैं है ना क्योंकि इनके अंदर lymphocytes होती है ऐसा मतलब दुनिया मरी की WBC और lymphocytes तो वह क्या होता है कि वह help करती है इसलिए इस intestine के अंदर कोई bacteria अगर option के दौरां या उसके food के अंदर वो क्या कर देंगे उसको मार देगे इसलिए यहां पर क्या होता है बहुत सारे more number of lymph nodes lymph nodes और इन lymph node को हम लोग बोलते है पेर्स पैचेस क्या बोलते हैं पेर्स पैचेस पैचेस यह तुम्हारा लेबल का नहीं है लेकिन हमने सिर्फ बता दिया आपको पैचेस तो इस्मॉल एंटेस्टायल में बस इतना ही आपको पढ़ना है नोट डाउन करें कड़ें कि और कैचेस तो आज हम मोंने इस्टमक बड़ा इस्टमक को डीटेल में पढ़ा गैस्ट्रिकला इस तरीके से क्या क्या स्क्रीट करती है और जो गैस्ट्रिक ग्लैंड में जो सी क्रीशन होता इसके साथ फूद मिख सुञुट क्या बोल्टेंस है, सारी चीज़े आपने पड़ी, इसके अधि small intestine में जितना जरूरी है, important है मैंने आपको discuss किया, इसके वाद हम लोग large intestine पड़ेंगे, है न, confirm, okay, thank you.